VIRAT KOHLI के VIRAT फॉर्म से RINKU JAISWAL को बड़ा नुकसान, T20 WORLD CUP में अपनी जगह से हाथ धोना पड़ेगा। जी हां दोस्तों, VIRAT KOHLI जिस तरीके की फॉर्म में है, जो हमने कल देखा जहां पर अकेले दम पर VIRAT KOHLI ने पंजाब के हाथों से मुकाबला छीन लिया, 77 रनों की कमाल की पारी खेली और जैसी VIRAT की शानदार फॉर्म अभी लग रही है, उससे T20 WORLD CUP में RINKU सिंह और JAISWAL जैसे खिलाड़ियों को नुकसान होने वाला है। RINKU सिंह और यशस्वी JAISWAL भारतीय टीम के दो युवा सितारे, दो यंगस्टर्स जो कि बड़ी ही शानदार परफॉर्मेंस दे रहे हैं। चाहे इंडिया के लिए जब खेल रहे होते हैं तब उनकी शानदार परफॉर्मेंस आती है और IPL में जब वो खेल रहे होते हैं वहां पर भी उनकी शानदार परफॉर्मेंस आती है। लेकिन हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि भाई VIRAT KOHLI की फॉर्म से इन दोनों खिलाड़ियों को नुकसान क्यों है? आखिरकार इन दोनों खिलाड़ियों को क्यों अपनी जगह से हाथ धोना पड़ेगा अगर VIRAT KOHLI रन बना रहे हैं तो? दरअसल T20 WORLD CUP में टीम इंडिया को अगर इन दोनों यंगस्टर्स को खिलाना है, जिसमें से एक तो फिनिशर है RINKU सिंह, जिसकी फिनिशिंग एबिलिटी हम सभी ने देखी है, और दूसरा एक ओपनर है जिसकी हमने ओपनिंग जो शुरुआत वो T20 CRICKET में देता है वो भी हमने देखा है। और टीम इंडिया को इस वक्त दोनों ही खिलाड़ियों की जरूरत है। लेकिन T20 WORLD CUP में कुछ ऐसा समीकरण बनता है प्लेइंग 11 का कि अगर इन दोनों को हम प्लेइंग 11 में डालते हैं तो भारतीय टीम सिर्फ 5 बॉलर्स के साथ खेल पाएगी और उसमें VIRAT KOHLI भी इंक्लूडेड होंगे। यानी कि अगर एक प्लेइंग 11 में VIRAT KOHLI भी है, RINKU सिंह भी है, यशस्वी JAISWAL भी हैं, तो टीम इंडिया को सिर्फ 5 बॉलर के साथ जाना पड़ेगा, जो कि T20 CRICKET में एक सुसाइड मिशन होता है। वहीं अगर दूसरी तरफ VIRAT KOHLI को ही प्लेइंग 11 में रखा जाए और किसी एक यंगस्टर के साथ जाया जाए, या JAISWAL के साथ जाया जाए या RINKU के साथ जाया जाए, तब आप 6 ऑप्शंस के साथ जा सकते हैं। लेकिन क्या आप ऐसा करेंगे जो दो प्रॉमिसिंग टैलेंट हमको T20 WORLD CUP के लिए मिले हैं, जो दो नए चेहरे हमको मिले हैं, क्या आप उन्हें टीम से बाहर रखोगे? क्योंकि 10 साल से ROHIT SHARMA VIRAT KOHLI तो नहीं जिता पाए, लेकिन अब इन दोनों पर कहीं ना कहीं भरोसा होने लगा है कि हाँ, जो यंगस्टर्स आ रहे हैं वो शायद इंडिया को जितवा दें, वो शायद इंडिया को जिता पाए। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर आप JAISWAL और RINKU के साथ जाते हो तो VIRAT KOHLI को अगर आप बाहर रखते हो तो आपके ऐसे में 6 बॉलिंग ऑप्शन भी होते हैं और आपकी टीम भी कंप्लीट हो जाती है। लेकिन VIRAT KOHLI जिस फॉर्म में है, आप उन्हें बाहर कैसे रख सकते हैं? तो यही डिलेमा है, यही दुविधा है, यही परेशानी है सिलेक्टर्स की और कप्तान ROHIT SHARMA की कि T20 WORLD CUP में आखिरकार क्या होगा।
VIRAT KOHLI अगर फॉर्म में है तो डेफिनेटली VIRAT को लेकर जाया जाएगा और फॉर्म से भी मतलब नहीं है भाई, VIRAT KOHLI तो मेरिट पर सिलेक्ट होते हैं, उनके रन तो IPL में आते ही आते हैं, तो VIRAT को तो आप बाहर नहीं रख सकते हैं। लेकिन जो यशस्वी JAISWAL टेबल पर लेकर आते हैं, जो RINKU सिंह गेम में लेकर आते हैं, आप RINKU सिंह को भी बाहर नहीं रख सकते, आप यशस्वी JAISWAL को भी बाहर नहीं रख सकते। हमने दो प्लेइंग 11 भी बनाई हुई है, एक VIRAT KOHLI के साथ है और एक यशस्वी JAISWAL RINKU सिंह के साथ है। जरा वो प्लेइंग 11 भी आपको हम दिखाते हैं, ये आपकी स्क्रीन पर चल रही। ये देखिए, ये वो प्लेइंग 11 है जिसमें दोनों ही यंगस्टर हैं, जहां पर रोहित के साथ JAISWAL ओपन करते हुए नजर आ रहे हैं, फिर सूर्या है, फिर हार्दिक है, फिर RINKU है, फिर जितेश है, राहुल जो भी आपका विकेट कीपर है, जडेजा, बिश्नोई, अर्शदीप, शामी, बुमराह। शामी भाई तो खैर अभी इंजर्ड हो गए तो कोई और खिलाड़ी वहां पर आ जाएगा। लेकिन इस प्लेइंग 11 को अगर आप ध्यान से देखें तो इसमें VIRAT नहीं है और आपके 6 बॉलिंग ऑप्शन भी पूरे हो रहे हैं। लेकिन वहीं दूसरी प्लेइंग 11 पर आप जाएंगे तो वहां पर हमने KOHLI को रखा है, ओपन कर रहे हैं वो रोहित के साथ, क्योंकि RINKU सिंह का फिनिशिंग टैलेंट हमें मिडिल ऑर्डर में चाहिए, लोअर मिडिल ऑर्डर में चाहिए। तो ऐसे में यशस्वी JAISWAL को बाहर बैठना पड़ता है, उन्हें बेंच पर बैठना पड़ेगा और जगह बनानी पड़ेगी KOHLI के लिए। वरना अगर आप KOHLI को 3 पर खिलाते हैं, JAISWAL के साथ 3 ओपन करने जाते हैं, तो ऐसे में RINKU सिंह को बाहर बैठना पड़ेगा। तो यही डिलेमा है, यही दुविधा है। एक VIRAT KOHLI जिसको आप बाहर कर नहीं सकते, लेकिन JAISWAL और RINKU सिंह उनको भी आप खिलाना चाहते हो। अब ये तीनों एक साथ प्लेइंग 11 में फिट इन नहीं हो रहे हैं, वरना अगर आप तीनों को खिलाते हैं तो आप सिर्फ 5 बॉलर्स के साथ जा पाएंगे, जिसमें इंक्लूडेड आपके HARDIK PANDYA जो कि एक ऑलराउंडर है, यानी कि 4 मेन बॉलर और एक ऑलराउंडर के साथ जाएंगे, जो कि T20 CRICKET में एक सुसाइड है, उससे खराब कुछ नहीं हो सकता। तो यहां पर अब ROHIT SHARMA क्या करेंगे, कोच राहुल द्रविड़ क्या करेंगे, चीफ सिलेक्टर्स क्या करेंगे, ये देखने वाली बात होगी। और T20 WORLD CUP का ये जो सिलेक्शन होने वाला है, ये भी मैं आपको बता दूं 1 मई तक हो जाएगा, क्योंकि जून से आपका T20 WORLD CUP शुरू है और 1 महीने पहले आपको टीम सबमिट करनी होती है, तो ज्यादा टाइम है नहीं, सिर्फ 1 महीना है। और इस 1 महीने में डिसाइड करना है सिलेक्टर्स को और टीम को कि कौन-कौन से खिलाड़ी जाने वाले हैं, और स्क्वाड से ही हमें अंदाजा लग जाएगा दोस्तों क्या प्लेइंग 11 आपकी होने वाली है। तो यही है दोस्तों स्टोरी। आप भी हमें बताइएगा कमेंट सेक्शन में पसंद आई है या नहीं आई है। साथ ही साथ जरूरी हमें बताइएगा कमेंट्स में क्या वाकई में VIRAT KOHLI को बाहर रख सकते हैं, या VIRAT प्लेइंग 11 में आते हैं तो RINKU और JAISWAL में से कौन बाहर होगा। जरूर इसका आंसर दीजिएगा। साथ ही साथ लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, और अभी तक आप लोगों ने Sportsyaari को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।